ओम शांति। आज आपको स्वागत है 25वें जून के ईश्वर वरदान में, जहाँ परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम संगठन में न्यारे और प्यारे रहें, ताकि इस न्यारे और प्यारेपन के बैलेंस के द्वारा हम अचल रहें और साथ ही साथ कोई भी विघ्न से हम निर्विघ्न रहें। देखें ये न्यारा और प्यारापन हमें मदद कैसे करता है। तो परमात्मा कहते हैं विस्तार में, संगठन में न्यारे और प्यारे बनने के बैलेंस द्वारा, न्यारा और प्यारा का बैलेंस, यानी कि न्यारे हुए तो बहुत ही दूर हो गए और प्यारे हुए तो बहुत ही ज़्यादा अटैच हो गए, बहुत ही करीबी में आ गए। नहीं, अचल रहने वाले निर्विघ्न भवा। जैसे बाप बड़े से बड़े परिवार वाला है, परमपिता परमात्मा जो है उनका सबसे बड़ा परिवार है, और फिर नेक्स्ट है ब्रह्मा, मतलब एडम का सबसे बड़ा परिवार जिसमें हम सब सदस्य हैं, सारी दुनिया है। लेकिन जितना बड़ा परिवार है उतना ही न्यारा और सर्व का प्यारा है। ऐसे फॉलो फादर करो। संगठन में रहते सदा निर्विघ्न और संतुष्ट रहने के लिए, आप संगठन में, आप ग्रुप में, चाहे आप एनजीओ में काम कर रहे हो, चाहे आप किसी संस्था में काम कर रहे हो, चाहे आप किसी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन के लीडर हों, चाहे आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के सीईओ क्यों ना हो, एक आप उच्च किसी बहुत बड़ी पोजीशन में क्यों ना हो, तो आप एक उच्चतम न्यायालय या किसी भी कार्यालय के उच्च वरिष्ठ व्यक्ति क्यों ना हो, लेकिन परमात्मा कहते हैं उसमें आपको न्यारा और प्यारा रहना है ताकि आप निर्विघ्न बने। मतलब क्या है? संगठन में रहते सदा निर्विघ्न और संतुष्ट रहने के लिए जितना, जितनी सेवा उतना ही न्यारापन हो। आपने जितनी सेवा करी उतना ही न्यारापन हो। हम जब सेवा करते हैं तो कुछ चीज़ें आ जाती हैं। पहली बात कि हम जब सेवा करते हैं और यह सेवा का उमंग उत्साह रखते हैं, तो अगर हमें जिस अनुसार हमारी इच्छाएं थीं कि इस अनुसार मुझे सेवा में बुलाया जाए, इस अनुसार मुझे रिस्पेक्ट दी जाए, इस अनुसार जब मैंने सेवा कंप्लीट की हो तो मेरा नाम आए, चाहे मेरा रिकॉर्ड किया जाए नाम, चाहे मेरा वीडियो बनाया जाए, चाहे मेरा किसी भी प्रकार से मुझे आगे बढ़ाया जाए, इसमें अगर जब मैं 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 आ जाता है तो परमात्मा कहते हैं इसमें आप न्यारे नहीं बनते। फिर अगर आप न्यारे नहीं बने और आपने सबका प्यार लेने की कोशिश करी, सबसे नाम मान शान कमाने की कोशिश करी, तो उसी समय लोग आपको नीचे खींचना शुरू कर देते हैं। ये नेचुरल है। इसलिए परमात्मा कहते हैं अगर आप संतुष्ट रहना चाहते हो तो आप जितनी भी सेवा करो उसमें न्यारापन आ जाए आपका, मतलब आप उससे नाम मान शान की इच्छा नहीं रखना।
कोई अगर आपको आकर के कुछ आपकी बड़ाई भी ना करे तो भी आप उदास ना होना, इतना न्यारापन हो। कर्म किया और फिर उसके बाद में उसके फल की इच्छा नहीं करी। फल की इच्छा बहुत सूक्ष्म है कि मुझे किसी ने आके पूछा कि नहीं पूछा, किसी ने आके कहा कि बहुत अच्छा कहा आपने, बहुत बढ़िया आपने लेक्चर दिया, बहुत अच्छी बातें कही। ये भी किसी से इच्छा रखना, ये भी सुनने की इच्छा रखना, कान तरस रहे हैं वहाँ पर, आपने एक लेक्चर दिया, अच्छा से भाषण दिया, लेकिन कान तरस रहे हैं आपके। कोई तो आके बोले अच्छा बोला, कोई तो आके बोले ये पॉइंट बड़ा अच्छा था, ये पॉइंट ने मेरी जीवन बदल दिया। इतना भी अगर आप सुनने के लिए खड़े हैं तो इसका मतलब आपने दिया नहीं, आप लेने के लिए खड़े थे। आप देने के लिए नहीं, आप लेने के लिए खड़े थे, तो वो न्यारापन नहीं हुआ। और अगर आपको किसी ने स्टेज पे आगे बढ़ा के नहीं रखा, अगर आपको ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं दी और आप उसमें न्यारे नहीं हुए इन बातों से, तो आप औरों के प्यारे नहीं बन पाओगे। आपको चिड़चिड़ापन होगा या आपको डिससेटिस्फैक्शन कहें या असंतुष्टता महसूस होगी। फिर परमात्मा कहते हैं कितना भी कोई हिलावे, एक तरफ एक डिस्टर्ब करे, दूसरी तरफ दूसरा। ऐसे भी हो सकता है। कभी आप कोई कार्य करने वाले हों, आपने कोई प्लान किया हो, लेकिन और लोग आपके कार्य में विघ्न बन जाएं, कोई डिस्टर्ब करे, कोई इधर से डिस्टर्ब कर रहा है, कोई उधर से डिस्टर्ब कर रहा है, कोई सैल्वेशन नहीं मिले। सैल्वेशन मतलब कोई प्राप्ति ना मिले, कोई गिफ्ट नहीं मिला, कोई मोमेंटो नहीं मिला, कोई आपको किसी ने आपको फूल की माला नहीं चढ़ाई, आपको किसी ने आपका नाम भला नहीं किया, किसी ने आपका नाम का प्रचार नहीं किया, सैल्वेशन नहीं मिली, कोई इंसल्ट कर दे, कोई आपकी इंसल्ट कर दे, ये तो आपने बात ठीक नहीं कही, ऐसे नहीं, ऐसे बोलते तो बेटर रहता, आपने ये ट्राई किया है क्या, ऐसे बोलेंगे तो आपका थोड़ा सा लेक्चर और प्रभावित हो जाएगा। कोई इंसल्ट कर दे लेकिन संकल्प में भी अचल रहें, तब कहेंगे निर्विघ्न आत्मा। आपके संकल्प में भी उनके प्रति को ना ईर्ष्या आए, ना घृणा आए, ना आपके मन में नफरत आए कि ये समझते क्या अपने आप को, इन्होंने इतनी हिम्मत दिखाई कि सामने आके खड़े होकर के बोले मेरी जगह पर, जो कि मुझे समझाने आए हैं। ऐसे अगर आपके संकल्प चले या आपको बुरा लग गया, आप उदास हो गए वो चीज़ को सुन करके, तो आप उस समय न्यारे नहीं थे, आप डिटैच नहीं थे अपने कर्मों से, आप किसी के प्यारे भी नहीं बन पाए। किसी से किसी ने आपकी बड़ाई कर दी, आप खुश हो गए, उनको बड़ा प्यार कर दिखा दिया आपने। किसी ने आपको आकर के टॉन्ट कर दिया, आपकी खामी दिखा दी, आप बड़े उदास हो गए उस समय, या उनसे आपकी नफरत हो गई, आप उनके प्यारे नहीं बन पाए। तो सर्व का प्यारा बनना है तो हमें परमात्मा कहते हैं कि न्यारा और प्यारा बन जाओ। न्यारा बनेंगे तब जाके प्यारा बनेंगे, चाहे आप किसी भी फील्ड ऑफ वर्क में हो, कहीं भी काम करते हो, चाहे घर में क्यों ना काम करते हो, फैमिली के साथ भी यही चीज़ चलती है। तो आज का ये श्री वरदान, इसको और गहराई में अगर आप समझना चाहते हैं तो आप आकर के परमपिता परमात्मा के सात दिन के कोर्स को आप समझें, उसके बाद में प्रैक्टिस करें इन चीज़ों को अपने जीवन में धारण करने के लिए। इसी के साथ ओम शांति।